Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे what is secularism. पिछले वीडियो में मैंने आपको एक चैप्टर की थीम बताई थी कि चैप्टर हमारा किस बारे में है, हम चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं। अब जब Secularism को एज ए चैप्टर पढ़ना है तो पहला सवाल ही आता है कि what is secularism. अब अगर आप ये सोच रहे होंगे कि सर एक डेफिनेशन परोस के ला दो बस इस तरह से कि हम आंसर में लिख के आ जाएंगे, तो वो भी दूंगा, लेकिन इतनी जल्दी नहीं दूंगा, ठीक है। तो डेफिनेशन हम समझेंगे, लेकिन डेफिनेशन समझने के पहले आपको सारे कंसेप्ट समझना होगा, ताकि आपकी जो डेफिनेशन बन के आए तो सिर्फ शब्दों से ना समझ में आए, आपको उसके पीछे की कहानी समझ में आए, ठीक है। तो एक परिपक्व डेफिनेशन, एक मैच्योर डेफिनेशन आपको चाहिए तो उसके लिए पहले सारे कंसेप्ट समझना अच्छे से। ये जो टॉपिक है आपका, तो इसमें सारे जितने भी एक एक पॉइंट्स है ना, हर बाल की खाल निकालेंगे, अच्छे से समझेंगे, और उसके बाद में लास्ट में I promise you कि एक अच्छी डेफिनेशन दूंगा पूरे नंबर वाली। क्लियर है? तो what is secularism? आप बचपन में मतलब इस चीज को जब पढ़ा आपने, सिक्स्थ क्लास में पढ़ा, सेवंथ में, एट्थ में, नाइन्थ में, टेंथ में, हर क्लास में इस शब्द को आपने सुना है, पढ़ा है। इतना जरूर सीख गए हो आप कि Secularism क्या होता है कि आप किसी एक रिलीजन को सपोर्ट नहीं दे रहे हो, किसी एक रिलीजन का फेवर नहीं कर रहे हो, आप क्या है सारे रिलीजन्स को इक्वली ट्रीट करते हो, तब आप एक सेक्युलर इंसान कहलाते हो, तब आपकी कंट्री को एक सेक्युलर स्टेट कहा जाता है। इतना सीखा हमने अभी तक छोटी क्लासेस में, ठीक है। तो आप क्या करते हैं, लेकिन अब हम अलग-अलग डायमेंशन से देखेंगे, कुछ एग्जांपल्स के थ्रू देखेंगे, वर्ल्ड वाइड समझेंगे कि Secularism कैसे इवॉल्व होता है, कैसे अलग है, ठीक। तो मेरे पास जैसे एक एग्जांपल है secularism, try to understand with this example. आपने ज्यूस की कहानी सुनी होगी, ठीक है। ज्यूस की कहानी क्या सुनी होगी, ज्यूस के बारे में बहुत सुना होगा। यहूदी, जैसे अलग-अलग रिलीजन होते हैं ना, तो अलग-अलग रिलीजन, अब इंडिया देखोगे तो इंडिया में तो गुलदस्ता बना हुआ है पूरा, ठीक है, हिंदूज, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बुद्ध, सभी लोग हैं, ठीक है, ज्यूस भी हैं। तो उस सेंस में क्या हमारे यहाँ तो आपको मल्टीपल रिलीजियस कम्युनिटीज मिल जाएगी। वेस्टर्न कंट्रीज की अगर बात करें हम, ठीक है, या फिर वर्ल्ड वाइड अगर देखा जाए तो बेसिकली क्या है, तीन रिलीजियस ग्रुप जो है तो आपस में मिले हुए भी लगते हैं, आपस में लड़ते भिड़ते भी रहते हैं, ठीक है, कंट्रोवर्सीज भी हैं, कंफ्लिक्ट्स भी है, सारी चीजें हैं। और यही क्या है, यही जिंदगी है कि मतलब आपको क्या कह सकते हैं, डाइवर्सिटी तो मिलेगी भैया, ठीक है। तो जैसे क्रिश्चियनिटी एक रिलीजन हो गया, इस्लाम हो गया और ज्यूस हो गया, ठीक है। तो क्रिश्चियनिटी, इस्लाम, ज्यूज जो है आपस में कनेक्टेड भी है। और ये ज्यूज, इसराइल, ज्यूज, इसराइल के कितने ही एग्जाम्पल आपने अभी तक पढ़ लिए पॉलिटिकल थ्योरी में भी, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क वाली बुक में भी। तो हमें समझना बहुत ज्यादा जरूरी है आखिर ये है क्या डिबेट, ठीक है। आ, रहा तो हम आपको एक स्पेसिफिक वीडियो में पूरी कहानी अच्छे से और समझा देंगे पूरे हिस्ट्री के हिसाब से, लेकिन अभी आप जैसे यहाँ पे समझोगे ना, तो ज्यूज जो है तो वर्ल्ड वाइड यहूदी, यहूदी जो धर्म के लोग थे तो आज भी हैं, तो यहूदियों ने वर्ल्ड वाइड बहुत डिस्क्रिमिनेशन फेस किया है, ठीक है। इजराइल के बनने से पहले तक, इजराइल मतलब ऐसा नहीं कि हमेशा से एक कंट्री रहा है, ठीक है। तो आप जैसे देखोगे तो हमारी इंडिपेंडेंस के बाद में इजराइल, इजराइल भी तब बना शायद 49 के आसपास, ठीक है, हमने 49 में रिकॉग्नाइज कर लिया था। तो अब क्या होता है, जैसे अगर आप बात करते हो इजराइल की, ठीक है, तो इजराइल एक ऐसा देश है, ठीक है, इजराइल एक ऐसा देश है बड़े संघर्षों के बाद में बना है, और इजराइल स्पेसिफिकली एक ज्यूस कंट्री है, ठीक है, इजराइल एक ज्यूस कंट्री है। और ये ज्यूस कम्युनिटी के लिए नेशन क्यों बनाया गया है पता है? क्योंकि वर्ल्ड वाइड इन्होंने बहुत डिस्क्रिमिनेशन फेस किया।
सेकेंड वर्ल्ड वॉर की बात करते हैं अगर आप, तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पीरियड तक इनके अगेंस्ट में जो डिस्क्रिमिनेशन था वो पीक पे था। क्यों? क्योंकि जो हिटलर अंकल थे उन्होंने क्या किया, आप नाइन्थ क्लास में पढ़ के आए हो कि जर्मनी में उन्होंने त्राही त्राही मचा दी थी। किस सेंस में कि ज्यूज जितने भी थे उन्हें पकड़ पकड़ के गैस चैम्बर में डाला जा रहा था, उन्हें कंसंट्रेशन कैंप्स में ले जाया जाता था, ठीक है, वहां पे उनको मार दिया जाता था, ठीक। तो ये सिर्फ जर्मनी की कहानी नहीं है। जर्मनी में तो हिटलर ने आर्ग्यूमेंट दे दिया कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में इन्होंने बिट्रे किया था, धोखा दिया था। बाकी अगर आप रिलीजियस रूट्स पे जाओगे ना, तो अगर आप जैसे रिलीजियस मैथोलॉजिकल टर्म्स में चले जाओ या फिर जो रिलीजियस टेक्स्ट कहते हैं, तो उस हिसाब से ऐसा माना जाता है कि ज्यूस जो है उन्होंने क्या किया है, रिलीजियस टेक्स्ट के साथ में, क्रिश्चियनिटी वाले जो रिलीजियस टेक्स्ट थे उनके साथ में थोड़ी सी क्या किया, छेड़छाड़ की, मिस इंटरप्रिटेशन किया है, और इसके लिए वो श्रापित हैं कि उन्हें वर्ल्ड वाइड जो वो जहां भी जाएंगे वहां उन्हें प्रोसिक्यूट किया जाएगा, ऐसा लोगों ने माना, ठीक है। तो अब क्या है, एक चीज और बता देता हूं मैं आपको कि इस्लाम, क्रिश्चियनिटी और जोराइडिज्म जो है, ठीक है, तो ये क्या है, ये तीनों रिलीजन आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक, ये तीनों रिलीजन आपस में जुड़े हुए हैं, ज्यूस कम्युनिटी वाला जो रिलीजन है। तो उस सेंस में क्या है कि ज्यूस के अगेंस्ट में डिस्क्रिमिनेशन या फिर कह सकते हैं इनका प्रोसिक्यूशन वर्ल्ड वाइड होता रहा है, अभी आप इतना समझ लो, ठीक। तो अब अगर यहां पे देखा जाए तो ये क्यों हो रहा है, क्योंकि कोई भी अगर गवर्नमेंट कर रही हो, जैसे मान लो कि जर्मनी में गवर्नमेंट ने किया है, तो ये एक तरह से क्या है कि आप रिलीजन के बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हो, तो आप सेक्युलर नहीं हो, ठीक है। अब ये अगर इस तरह के डिस्क्रिमिनेशन को, इस तरह के प्रोसिक्यूशन को रोकना है तो आपको क्या करना चाहिए, आपको सेक्युलर बनना पड़ेगा। अगर गवर्नमेंट सेक्युलर, जैसे आज इंडिया है, आज इंडिया में आप क्रिश्चियंस के अगेंस्ट में, आज जैन्स के अगेंस्ट में, आज मुस्लिम्स के अगेंस्ट में गवर्नमेंट जो है कभी भी कुछ गलत नहीं कर सकती, चाहे मेजोरिटी हिंदूज की हो, लेकिन गवर्नमेंट कभी गलत नहीं कर सकती माइनॉरिटीज के अगेंस्ट में। क्यों? क्योंकि हम कह रहे हैं रिलीजन तो हमारा देखने का तरीका ही नहीं है ना लोगों को, we are a secular country, आया ना समझ में? तो वो कहानी यहाँ पे है। लेकिन जब कोई कंट्री सेक्युलर नहीं होगा तो जैसे ज्यूस ने डिस्क्रिमिनेशन फेस किया, they face discrimination for centuries throughout the Europe, ठीक है, 2000 सालों तक उन्होंने क्या करते रहे हैं, डिस्क्रिमिनेशन फेस करते रहे हैं। आज भी डिस्क्रिमिनेशन होता है, लेकिन अब क्या है, अब क्योंकि सोसाइटी थोड़ी लिबरल लिबरल होती जा रही है, Secularism का एक ऐसा प्रिंसिपल है जो वर्ल्ड वाइड अडॉप्ट किया जा रहा है, तो आज उतना डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। लेकिन अब होता क्या है, अब आपको यह भी बता दिया मैंने कि ज्यूज लोगों ने फिर क्या किया, अपना एक खुद का देश बनाया, ठीक है, इसराइल। तो अब जब ज्यूज कम्युनिटी ने अपना एक खुद का देश बना लिया, इसराइल इज देयर होमलैंड, तो सेम चीज क्या हुआ, उन्होंने लेकिन उस डिस्क्रिमिनेशन को जिसको फेस किया था, तो कह सकते हो बदले की भावना, या फिर कह सकते हो उन्होंने जो फेस किया तो वो उसका बदला ले रहे हैं, ठीक है। तो इसराइल जब उन्होंने अपना होमलैंड बनाया, तो प्रेजेंट डे इसराइल जो है आज का, ठीक है, Arab minorities, both Christians and Muslims, are excluded from social, political and economic benefits available to the Jewish citizens. तो इजराइल में जो फैसिलिटीज ज्यूइश सिटीजन्स को अवेलेबल है, ठीक वैसी ही फैसिलिटी वहां की जो अरब माइनॉरिटीज है, क्रिश्चियंस और मुस्लिम्स है, उन्हें नहीं दिए, ठीक है, सिर्फ वो ज्यूइश कम्युनिटी के पास ही वो सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल राइट्स रहेंगे। तो एक तरह से जो उन्होंने सफर किया वो उसका क्या कर रहे हैं, बदला ले रहे हैं, कह लो बदले की भावना है, ठीक। लेकिन अब आप ये पूरी कहानी जब आप समझोगे, इसे एनालाइज करोगे अच्छे से, तो आप क्या देखोगे कि इससे कभी भी रिलीजियस कंफ्लिक्ट्स खत्म नहीं होंगे, ठीक है। इससे कभी भी रिलीजियस कंट्री कंफ्लिक्ट, मतलब रिलीजियस कंफ्लिक्ट जो है खत्म नहीं होंगे। मान लो वर्ल्ड में 10 कंट्रियां हैं और 10 की 10 कंट्री अगर अलग-अलग रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से चलेगी, ठीक है, तो ये कंट्री जो है, कंट्री ए जो है वो दूसरे रिलीजन वाले जो लोग हैं, ठीक है, जो दूसरी रिलीजियस कंट्रीज है उनके लोगों के अगेंस्ट में डिस्क्रिमिनेशन अगर करेगी तो जो कंट्री बी है वहां पर अगर कोई कंट्री ए का सिटीजन रह रहा होगा, चले जाएगा, तो उसके साथ डिस्क्रिमिनेशन होगा, ठीक है। वही चीज आपने एग्जाम्पल में देखी ज्यूज के वाले, ठीक है, कि इसराइल के जो लोग थे, ज्यूइश कम्युनिटी जो है, उन लोगों ने डिस्क्रिमिनेशन फेस किया और वो बदला ले रहे हैं, जो कि सही नहीं है, ठीक है। तो उसका सोल्यूशन क्या एनालाइज अगर आप करोगे, सोल्यूशन ये है कि अगर Secularism का प्रिंसिपल यहां अप्लाई कर दिया जाए, जहां पे सारे रिलीजन को इक्वली ट्रीट किया जाए, तो समस्या खत्म हो सकती है, ठीक है। आपको वर्ल्ड हिस्ट्री का एक पर्सपेक्टिव समझ में आया, ठीक है। चैप्टर हमारा पॉलिटिकल थ्योरी में ही पढ़ रहे हैं, हिस्ट्री नहीं पढ़ रहे हैं अभी Secularism और समझाऊंगा मैं आपको, थोड़े कंसेप्ट्स बिल्डअप कर रहा हूं, ठीक है। अब यही चीज अगर आप देखोगे क्या रिलीजियस माइनॉरिटीज की जो कंडीशन है, रिलीजियस माइनॉरिटीज की कंडीशन कहां पे, हमारे नेबरिंग स्टेट्स में, जैसे पाकिस्तान हो गया, बांग्लादेश हो गया, ठीक है, has also generated considerable concern, ठीक। अब मैं आपको एक चीज और बताता हूं, सिटीजनशिप वाले चैप्टर में भी बताई थी। अब पाकिस्तान और बांग्लादेश जो है, ये क्या हो गया, ये आप देखोगे तो इस्लामिक मेजोरिटी कंट्रीज है, ठीक है, यहाँ पे इस, मतलब इस्लामिक पॉपुलेशन ज्यादा है, ठीक है, और दो दूसरे धर्म के लोग हैं जैसे जैन्स हैं, बुद्ध हैं, हिंदूज हैं, ठीक है, क्रिश्चियंस हैं, तो ये वहां पे माइनॉरिटी में है। अब दिक्कत क्या हो रहा है, क्योंकि ये दोनों देश भी जो हैं, बांग्लादेश है और पाकिस्तान है, तो ये क्या है, ये इस्लामिक कंट्री है, ठीक है। अब इस्लामिक कंट्री है तो ये क्या है, जो इस्लाम के फॉलोवर्स हैं उन लोगों को ज्यादा फेवर दे रही है as compare to other religious minorities. तो उसके चलते क्या होता है, यहां पे वही दिखा है कि डेटा है, देखो हम हवा में बात नहीं कर रहे हैं, डेटा क्या है कि इंडिपेंडेंस जब मिली इंडिया को, पाकिस्तान को, साथ में बांग्लादेश जब जैसे 1971 में बन गया, तो उसके बाद से अगर आप देखोगे ना तो इन कंट्रीज में जो रिलीजियस माइनॉरिटीज है, ठीक है, उनकी पॉपुलेशन कम ही हुई है। और हमारी कंट्री क्योंकि एक सेकुलर कंट्री, तो हमारी कंट्री में पॉपुलेशन बढ़ी है, पॉपुलेशन बढ़ी मतलब हमने इन्हें सुरक्षा दी है। हमारी कंट्री में रिलीजियस माइनॉरिटीज जो है, ठीक है, तो आप कह सकते हैं जैसे कि आ, पाकिस्तान और बांग्लादेश में जो मेजोरिटी में वो इंडिया में माइनॉरिटी में है, ठीक है, मुस्लिम्स जो है इंडिया में माइनॉरिटी में है, लेकिन मुस्लिम्स ने कभी कह सकते हैं इनसिक्योर फील नहीं किया, ठीक, इनसिक्योर फील नहीं किया, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूं। लेकिन यही चीज आप जैसे देखोगे कहां पे, दूसरे देशों में, तो वहां की रिलीजियस माइनॉरिटीज जो है वो क्या है, एनसीईआरटी आपको क्या बताती है कि वो डिस्क्रिमिनेशन फेस कर रही है, ठीक है, वो डिस्क्रिमिनेशन फेस कर रही है। तो इसके चलते क्या समझ में आया कि जिस तरह से एक कंट्री जब सेक्युलर कंट्री बनता है, जैसे इंडिया एक सेक्युलर कंट्री बना तो वहां पे उसने डाइवर्सिटी को अकोमोडेट किया, लेकिन दूसरे नेशंस जो सेक्युलर नहीं है वहां पे वो जो डाइवर्सिटी, जो रिलीजियस माइनॉरिटीज हैं वो क्या है, वो हमेशा चिंता में रहती है, ठीक है, वो रिलीजियस माइनॉरिटीज हमेशा चिंता में रहती है, ठीक है। अब आपने ये जो पूरी कहानी बताई, मैंने जो आपको एग्जांपल बताया, इससे आपको क्या समझ में आया? इससे आपको एक चीज क्लियर समझ में आ गई होगी क्या, कि Secularism का एक ऐसा प्रिंसिपल है जो हमारे देश ने अडॉप्ट किया है, वह प्रिंसिपल अगर दूसरे देश भी अपनी रिलीजियस आइडेंटिटी को छोड़ के अडॉप्ट करते हैं तो जो अलग-अलग डाइवर्स ग्रुप हैं, अलग-अलग माइनॉरिटीज हैं, ठीक है, रिलीजियस माइनॉरिटीज हैं, वो बहुत पीसफुली और अकोमोडेटिव वे में किसी भी देश में रह सकती बिना किसी चिंता के, ठीक है। तो अब ये कंसेप्ट ऑफ Secularism जो है ना, इसको आप दो दो तरह के मतलब एस्पेक्ट्स पे समझने की कोशिश करना। दो तरह के डोमिनेशन होते हैं, दो तरह के डिस्क्रिमिनेशन होते हैं। एक इंटर रिलीजियस होता है, एक इंट्रा रिलीजियस होता है। अब इंटर रिलीजियस और इंट्रा रिलीजियस क्या है, इस चीज को समझना, ठीक है। इंटर रिलीजियस और इंट्रा रिलीजियस को समझने के लिए आपको कुछ एग्जांपल्स पहले देता हूं मैं। जैसे इंटर रिलीजियस मतलब क्या कि दो धर्मों के बीच में डोमिनेशन हो जाता है। दो धर्मों के बीच में अगर जैसे देखोगे तो more than 2700 Sikh were massacred in riots of 1984। अब देखो जैसे चौरासी के दंगे भी कहा जाता है, ठीक है, इस नाम से कह सकते हैं इनफेमस है। इंदिरा गांधी का असैसिनेशन हुआ, कहानी बताता हूं मैं आपको। इंदिरा गांधी का असैसिनेशन हुआ, असैसिनेशन करने वाले लोग कौन थे, तो जो उनके बॉडीगार्ड्स थे, ठीक है। अब क्या कह सकते हैं, तो बॉडीगार्ड जो थे वो सिख कम्युनिटी को बिलोंग करते थे, ठीक है। बॉडीगार्ड जो थे वो सिख कम्युनिटी को बिलोंग करते थे। तो अब लोगों के अंदर गुस्सा फूटा तो क्या हुआ कि रॉयट्स हो गए, दंगे हो गए दिल्ली में, दिल्ली के अलावा भी कंट्री के और भी पार्ट्स में। तो वहां पे क्या हो गया कि जो सिख फैमिलीज थी उन लोगों को ऐसा लगा, अब क्योंकि माइनॉरिटी है ना, तो जो मेजोरिटी थे दूसरे हिंदू मुस्लिम रिलेटिव अगर बात की जाए, तो उन लोगों ने क्या किया, उन लोगों ने जैसे दंगे हुए, तो दंगों में क्या होता है, दंगों में अब क्योंकि ऐसा एक तरह से कह सकते हैं कि आरोप है ये लगा दिया गया कि बॉडीगार्ड सिख से तो सिख कम्युनिटी के सारे लोग क्या है, खराब है, जो कि गलत है, ठीक है। तो फिर क्या हुआ, उसके चलते उसके चलते आप जैसे देखोगे तो दंगा हुआ तो बहुत सारे सिख कम्युनिटी के लोगों की जाने गई, ठीक। एक एग्जाम्पल ये हुआ, ये इंट्रा इंटर रिलीजियस डोमिनेशन का एग्जाम्पल है। मतलब जब अलग अलग रिलीजन रहते हैं एक देश में, तो एक रिलीजियस कम्युनिटी जो अगर मेजोरिटी में तो कभी कभी माइनॉरिटीज के सामने खतरे बन जाती है, ठीक है। फिर जैसे अगर बात करोगे, thousands of Hindu Kashmiri Pandits have been forced to leave their homes, ठीक है। तो बहुत सारे हिंदू कश्मीरी पंडित जो थे have been forced to leave their homes. अब अगर आप बात की जाए 1990 की, to be more specific 19 जनवरी 1990, ठीक है, इसे एक्सोडस डे की तरह बनाया जाता है, ठीक है। तो कश्मीर में जो आ, कह सकते हैं कश्मीरी पंडित फैमिलीज थी, ठीक है, कश्मीरी पंडित फैमिलीज जो थी, तो जैसे वैष्णो देवी मंदिर वगैरह के आजू बाजू और जो जम्मू वाला रीजन था वहां पे बहुत सारे कश्मीरी पंडित रहते थे। तो अब क्या होता है, आपको ये भी पता है कि कश्मीर में एक्सट्री एक्स, थोड़ा सा एक्सट्रीमिज्म है, ठीक है, एक्सट्रीमिज्म है किस चीज को लेके, रिलीजन को लेके, और वो पाकिस्तान का इंटरफेरेंस पेट्रोल का काम कर देता है आग में। तो उसके चलते क्या हुआ कि बहुत सारी कश्मीरी फैमिलीज को वहां से भगाया गया, ठीक है, कश्मीर से निकाल दिया गया, बोल दिया गया कि आप कश्मीर छोड़ के चले जाओ। नाइनटीन जनवरी के दिन ऐसा बोल दिया गया था तब तक खाली कर देना, नहीं तो क्या हो जाएगा, हम आपको मार देंगे एक तरह से। अब आप देखोगे तो एक रिलीजन, अब क्योंकि कश्मीर में मेजोरिटी में कौन है, मुस्लिम्स हैं, तो अब वहां पे भी क्या हो रहा है, रिलीजियस कंफ्लिक्ट हो रहा है, पेट्रोल्ड बाय पाकिस्तान कह सकते हो, पाकिस्तान का बड़ा हाथ रहा। तो अब Kashmir is an integral part of our country, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि कश्मीर के लोगों ने अपने ही भाई बहनों के साथ में गलत किया है, ठीक है। कश्मीरी पंडित और कश्मीरी मुस्लिम जो है वो साथ में रह सकते थे, लेकिन अब क्या होता है, फ्यूलिंग जो हुई पाकिस्तान से, उसके चलते क्या होता है, उसके चलते कश्मीरी पंडित को एक तरह से वहां से क्या कर दिया गया, निकाल दिया गया, डरा के धमका के धमकियों के थ्रू निकला निकाल दिया गया। अब वो तो ये फील करेंगे कि उनका घर है वहां पे, ठीक है। तो ये भी क्या हुआ, जो दो अलग अलग रिलीजियस कम्युनिटीज थी उनके बीच में कंफ्लिक्ट थे, तो एक इंटर रिलीजियस डोमिनेशन का एक एग्जाम्पल है, ठीक। फिर अगली चीज क्या है, मोर देन 1000 person ठीक है, mostly Muslim were massacred during the post Godhra riots in Gujarat in 2002। अब इस इस एग्जांपल के बारे में भी आपने सुना होगा, गुजरात में दंगे हुए 2002 में, ठीक है। अब वो दंगे जो हुए हिंदू मुस्लिम के बीच में दंगे हुए और उसमें जाने गई हजारों जाने गई, ठीक है, अधिकतर मुस्लिम जो थे तो उनकी डेथ हुई। तो ये भी क्या है, ये भी एक तरह का इंटर रिलीजियस डोमिनेशन का एग्जाम्पल आया, ठीक। तो अब ये सारी समस्याएं जो है ना, ये सारी समस्याएं उत्पन्न होगी देश में। अब इन समस्याओं से अगर निपटना है, देखो आ, अच्छे से समझना है, इसको पर्सनल लेने की जरूरत नहीं है, ऑफेंड होने की जरूरत नहीं है किसी भी कम्युनिटी को, सारी कम्युनिटीज की। We are we are learning, we are discussing all these examples from the point of view of better understanding, ठीक है, कि चीजें बेहतर बेहतरीन तरह से हमें समझ में आए, ठीक। अब ये जो सारी समस्याएं हुई है हिंदुओं के बीच में, मुस्लिमों के बीच में, सिख के बीच में, कश्मीरी पंडित की आप बात करते हो, आपने वर्ल्ड वाइड एग्जाम्पल ज्यूज का देख लिया, ठीक है। तो ये सारी समस्याएं जो है, समस्याओं का मूल कारण क्या है? धर्म, ठीक है। तो आप बोलोगे सर धर्म खत्म कर दो, ठीक, वही सवाल आएगा आगे, is having a religion good, ना ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, धर्म का सिस्टम ही खत्म करो, एक ग्लोबल कम्युनिटी बनाते कोई लड़ेगा ही नहीं आपस में। लेकिन इतना आसान नहीं है। इंसान जो है जब आ, कह सकते हैं कि आप में से अगर कुछ लोग सोशियोलॉजी पढ़ते होंगे तो आपको समझ में आएगा कि हम जब एक सोसाइटी में रहते हैं ना, तो हम धीरे धीरे क्या करते हैं, अपनी कम्युनिटीज बनाना स्टार्ट करते हैं, हम अपनी आइडेंटिटी रिलेट करते हैं। अब अपनी कास्ट से, रिलीजन से, नेशनलिटी से आप एक आइडेंटिटी बनाता है ह्यूमन बींग, ठीक है। तो उस तरह से आप रिलीजन को हटा नहीं सकते, गलत नहीं है वो, आगे बताऊंगा सही कैसे है, ठीक है। लेकिन अब जब ये आइडेंटिटीज है आपकी, रिलीजियस आइडेंटिटीज है, तो इनको सही तरीके से टैकल करना भी बहुत ज्यादा जरूरी है, सही मायने में समझना भी बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। तो these incidents are instance of religious persecution, और ये सारे इंस्टेंसेस जो हैं तो ये आपको रिलीजियस प्रोसिक्यूशन का एग्जांपल प्रेजेंट करते हैं आपके सामने, ठीक है, कि एक या फिर दूसरा कोई रिलीजन है वो क्या कर रहा है, प्रोसिक्यूशन फेस कर रहा है, उसने क्या किया, समस्या या फिर कह सकते हैं परेशानियों को सहा है रिलीजन के बेसिस पे, ठीक है ना। And they reflect inter religious domination. Clear? इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है? नो डाउट आपके मन में सवाल आगे, सवाल का जवाब आ गया होगा कि इसका सोल्यूशन हो सकता है Secularism. अभी आगे समझेंगे कैसे, ठीक है। अब अगर इंट्रा रिलीजियस डोमिनेशन की बात की जाए, इंट्रा रिलीजियस डोमिनेशन क्या होता है कि मतलब एक रिलीजन है, उस रिलीजन के अंदर भी क्या होता है, उस रिलीजन के अंदर भी कंफ्लिक्ट्स होते हैं। रिलीजन के अंदर कैसे कंफ्लिक्ट होते समझना। तो जैसे एक रिलीजन है, वहां पे डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलेगा आपको मेल और फीमेल के बीच में, ठीक है, और ये अधिकतर रिलीजियस ग्रुप में देख लोगे जैसे आप, ठीक। तो अब क्या होता है, सबरीमाला का केस क्या था फॉर एग्जाम्पल, आप देखोगे हिंदुइज्म में तो एक मंदिर है, मंदिर के अंदर फीमेल नहीं जाएंगी, ठीक, तो वो क्या हो गया, मेल और फीमेल के बीच में डिस्क्रिमिनेशन का एग्जांपल हो गया ना, ठीक है। आप अगर बात कर लोगे जैसे क्या है, ट्रिपल तलाक क्या था, तो रिलीजियस लाइन पे आप देखोगे मेल और फीमेल के बीच में क्या है, डिस्क्रिमिनेशन हो गया। तो हर धर्म में आप जैसे देखोगे तो कुछ इंट्रा रिलीजियस डोमिनेशन भी होते हैं, मतलब उस धर्म की कुछ प्रैक्टिसेस ऐसी होती हैं जिसके चलते क्या होता है, जिसके चलते रिलीजन को ही आप क्या कर देते हो, जिसके चलते रिलीजन में ही आप आ, कुछ ग्रुप्स को डोमिनेटिंग बना देते हो, कुछ कुछ ग्रुप जो रहते हैं वो सप्रेस हो जाते हैं, ठीक है। और एग्जाम्पल जैसे देखोगे तो आप हिंदुइज्म में देखोगे कास्ट डोमिनेशन, दलित जो है तो Dalit have been barred from entering Hindu temples, Hindu temples में नहीं जाने दिया जाता था उन्हें, तो ये एक इंट्रा रिलीजियस डोमिनेशन का एग्जाम्पल है। समझ में आ रहा है ना। Many religious fragments into sects which led to frequent sectarian violence and persecution of dissenting minorities. इस चीज को समझना अच्छे से। आप देखोगे तो हर धर्म जो है दुनिया में, ठीक, जैसे आप कह रहे थे ना कि सर धर्म, ये धर्म के नाम पे लड़ते हैं, एक ही धर्म बना दो सबका। अगर आप एक धर्म भी बना दोगे ना तो हर धर्म के अंदर कितने सेक्ट होते हैं। जैसे हर धर्म में आप सेक्ट देख लो, क्या है, क्रिश्चियनिटी की बात करोगे तो कैथोलिक्स हो गए, प्रोटेस्टेंट हो गए, इस्लाम की बात करोगे शिया सुन्नी हो गए, हिंदुइज्म की बात करोगे तो मल्टीपल है, ठीक है, जैनिज्म की बात कर लो श्वेतांबर दिगंबर हो गए, ठीक है। तो उस तरह से क्या है कि हर धर्म में आपको सेक्ट मिल जाएंगे, फ्रेगमेंट्स में मिल जाएंगे, तो वो आपस में लड़ा करते हैं। अब जैसे आप देखोगे मिडिल ईस्ट वगैरह जो है तो वहां पे तो अब पूरे इस्लामिक कंट्रीज है, लेकिन इस्लामिक कंट्रीज होने के बावजूद भी अब इंटर रिलीजियस के अगर वहां पे डोमिनेशन का एग्जाम्पल नहीं बनते, लेकिन अब क्या है कि इंटर रिलीजियस शिया सुन्नी की लड़ाई चल रही है, ठीक है। तो उस तरह से conflicts are bound to happen, conflicts होंगे ही होंगे। आप जैसे देखोगे पूरा देश अगर क्रिश्चियन है तो वहां पे क्या है, कैथोलिक्स प्रोटेस्टेंट्स में लड़ाई चल रही है, हिंदुइज्म है तो अपर कास्ट लोअर कास्ट में लड़ाई चल रही है, कास्ट के बेसिस पे डिवाइडेड है। तो उस तरह से क्या है, उस तरह से अगर आपको समझना है इस चीज को तो आप मतलब क्या कंक्लूड कर सकते हो कि religious domination followed by discrimination can take place within a religion also. इसका भी सोल्यूशन क्या होगा, इसका भी सोल्यूशन होगा Secularism. Secularism को सही मायने में अगर अपनाया जाए तो आप इन सभी समस्याओं से निपट सकते हो, ठीक है। तो अब सवाल एक जो आता है कि सर ये रिलीजन ही पूरी मतलब जड़ का फसाद का जड़ है तो इसको रिलीजन को ही खत्म कर देते हैं हम, ठीक है। तो सवाल ये आता है कि is having a religion good, ठीक। तो यहां पे देखो मैं आपको एक कंसेप्ट बताता हूं इन जनरल, आप इसको कह सकते हैं कि पढ़ाई के पर्सपेक्टिव में देखना, समझने की कोशिश करना कि क्या सर धर्म की जरूरत क्या होती है, ठीक है। तो अलग-अलग थिंकर्स ने जैसे उस चीज को ऐसे डिफाइन कर दिया, religion is merely the opium of masses. Opium समझते हैं ना, एक तरह से नशा है, ठीक है। ओपियम क्या है, आम जनता जो है, तो आम जनता का नशा हो जाता है धर्म, ठीक है। अब किस प्रकार का नशा है ये, ठीक है, तो उस चीज को एक्सप्लेन करते देखो तो क्या होता है कि हर आदमी अपनी आइडेंटिटी को किसी ना किसी रिलीजन से इसलिए रिलेट करता है क्योंकि रिलीजन से रिलेट करके वो चीजों को क्या कर देता है, किसी और के ऊपर ढोल देता है। जैसे एक एग्जांपल बताता हूं, ठीक है, मैं आपको एक बहुत स्पिरिचुअल बात बताता हूं कि क्यों आदमी को धार्मिक होना चाहिए। आप धार्मिक नहीं भी हो रहे तो आपको स्पिरिचुअल होना चाहिए। जब आप स्पिरिचुअल हो जाते हो ना तो आप ऐसा सोचते हो कि यार मेरे साथ गलत हुआ है कुछ, अगर, ठीक है, मेरे साथ अगर कुछ गलत हुआ है तो मैं क्या करता हूं, गलत हुआ है तो मैं बोल देता हूं यार भगवान की इच्छा थी, भगवान पे छोड़ देते हैं, ठीक है। तो हम वो जो बर्डन है ना वो सेल्फ के ऊपर ना लेते हुए, उस गिल्ट में ना दबते हुए हम भगवान के ऊपर ट्रांसफर कर देते हैं, ठीक है। ये बहुत बड़ा फायदा होता है आप जब रिलीजियस होते हो तो, ठीक है। तो जैसे हम, और अच्छा होता तो क्या बोलते हैं, नहीं नहीं अच्छा तो मैंने करा, लेकिन बुरा जब भी होता है तो हम क्या कर देते हैं, उसको शिफ्ट कर देते हैं। और ये इंसान अगर कोई एथिस्ट होता है ना, मतलब जो भगवान भगवान में विश्वास नहीं करता है, तो उसके साथ कुछ गलत होगा तो वो क्या सोचता है, उसके साथ कुछ गलत होता है तो वो सोचता है कि मेरी गलतियों के कारण हुआ, मुझ में कमी रह गई है, ठीक है, वो डिप्रेशन में आ जाता है। तो रिलीजियस होना, स्पिरिचुअल होना एक तरह से फायदेमंद भी रहता है, ठीक है। चलो खैर वो डिबेट को एक साइड रखो, हम ये देख रहे थे कि रिलीजन को हटा देने से नुकसान क्या है, ठीक है। और एक चीज और बता दूं, जो आपको मैंने पिछले वीडियो में क्वेश्चन भी पूछा था कि क्या रिलीजन, वो क्या Secularism एंटी रिलीजियस होता है, ठीक है, क्या Secularism ऐसी बात करता है कि रिलीजन को खत्म ही कर दो? तो नहीं, Secularism का मतलब ये नहीं होता है रिलीजन को खत्म कर दो। We are a secular country, लेकिन आज हमारे देश में आप देखोगे तो हर हर इंसान अपने अपने धर्म को फॉलो कर रहा है ना सेकुलर होने के बावजूद भी, तो सेकुलर कहीं से कहीं तक एंटी रिलीजियस नहीं है। वो क्या करता है, Secularism जो है तो वो रिलीजन के बीच में चीजों को बहुत अच्छी तरह से अकोमोडेट कर देता है, ठीक है। तो one day when the basic, क्या माना जाता है, देखो जो लोग किसी भी रिलीजन को फॉलो करते हैं या फिर रिलीजन जो बना है ना, तो ऐसा माना जाता है one day when the basic need of all are fulfilled and they they will lead a happy and contented life, religion will disappear. हम ऐसा सोच के चलते हैं कि धर्म क्यों है, हम भगवान की पूजा क्यों करते हैं कि मेरी ये इच्छा पूरी हो जाए, वो इच्छा पूरी हो जाए, लेकिन एक दिन जब सारी हमारी जरूरतें पूरी हो जाएगी, हम जब कंटेंटेड फील करेंगे, तब रिलीजन की अपने आप सिग्निफिकेंस ही खत्म हो जाएगी, ठीक है। ये ऐसा मान के चलते हैं, ठीक है। This is the exaggerated sense of human potential. हम क्या सोच के चलते हैं कि ह्यूमन बीइंग एक दिन अपनी सारी समस्याओं से जब ऊपर आ जाएगा, ठीक है, जब सब मेंटल लेवल पे वैसे आ जाएँगे कि सब मैच्योर हो गए, तब ये धर्म वर्म का लफड़ा छोड़ देंगे हम, ठीक है, तब ये धर्म वर्म का लफड़ा छोड़ देंगे हम, ठीक। लेकिन हकीकत क्या है कि human suffering and need will never come to an end, ठीक है। तो ह्यूमन बींग्स की जो नीड्स हैं, जो उनकी सफरिंग्स है, वो कभी खत्म नहीं होंगी। अब जब वो खत्म नहीं होगी तो separation and losses are an endemic to human condition, ठीक है। ह्यूमन कंडीशंस में आप क्या देखते हो कि एक तरह से लॉसेस जो होना है आपका, ठीक है, आप किसी चीज से बिछड़ रहे हो, आपको कुछ नुकसान हो रहा है, तो वो तो रहेगा ही रहेगा, कभी खत्म नहीं होगा, ठीक है, वो कभी खत्म नहीं होगा। तो therefore religion, art and philosophy are response to such sufferings. और जब आप परेशानी में रहते हो ना, तो मैंने आपको भी बताया, जो अभी आपको समझाते हैं, जब आप परेशानी में रहते हो तो आप क्या ढूंढते हो, एक तरह का, जैसे अब जो लोग एडिक्टेड होते हैं किसी चीज के, किसी ड्रग व्रग के, समझना, तो हम क्या बोलते हैं कि वो ड्रग क्यों ले रहा है, क्योंकि किसी को बहुत ज्यादा टेंशन हो गई है वो, और जो कि बिल्कुल सही नहीं है। आप ड्रग ले लोगे तो दो मिनट के लिए क्या है, आप मेंटली वो सारी टेंशन से फ्री हो जाओगे, लेकिन अल्टीमेटली तो वो आपकी लाइफ में ही रहेगी ना। तो सबसे अच्छा ड्रग जो होता है हार्डवर्क का होता है, स्ट्रगल का होता है। अगर आप परेशान हो ना तो आपको क्या करना चाहिए कि उस परेशानी से लड़ना चाहिए, ठीक है। ड्रग्स, स्मोकिंग, अल्कोहल, ये सोल्यूशन नहीं होता बाबू, ठीक। खैर टॉपिक पे आते हैं अगर हम, तो टॉपिक क्या है हमारा कि जैसे यहाँ पे लिखा है कि जब अब सफरिंग्स खत्म नहीं हो सकती, हम एग्जैगरेटेड ह्यूमन पोटेंशियल की बात करते हैं कि एक दिन सब खत्म हो जाएगा तो रिलीजन भी किसी काम का नहीं रहेगा, लेकिन अल्टीमेटली क्या है कि सफरिंग्स जो ह्यूमन नीड्स जो कभी खत्म नहीं होती है, तो उन सफरिंग्स को टैकल करने के लिए, उन सफरिंग्स से प्रॉपरली रिस्पॉन्ड करने के लिए, उन सफरिंग्स के टुवर्ड्स, ठीक है, रिलीजन, आर्ट, फिलोसफी, ये सारी चीजें बहुत मदद देती है, ठीक है। अब जैसे आप फिलोसफी की बात करोगे तो फिलोसफी की मदद से आप क्या कर सकते हो, जो भी चीजें हो रही है तो उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हो, आप आ, कह सकते हो सेल्फ सेटिस्फैक्शन के लिए एक एक्सप्लेनेशन रेडी कर लेते हो। रिलीजन जो है तो मैंने आपको बताया, समस्याएँ आएगी जीवन में तो आप क्या कर देते हो, उसको ट्रांसफर कर देते हो, ठीक है। प्रवचन नहीं चल रहे हैं लेकिन मैं आपको एक आइडिया बताते चल रहा हूं, ठीक है। तो ये वाला जो टॉपिक है आपका, ये वाला टॉपिक बीच में आपको एक वही बताता है कि रिलीजन जो है, ठीक है, ये इंट्रा रिलीजियस डोमिनेशन से ऊपर था टॉपिक, लेकिन मैं आपको यहां क्यों समझा रहा हूं, क्योंकि ये स्पेसिफिक इस तरह से कि रिलीजन को ही हटा दे तो टेंशन खत्म हो जाएगा ना, तो रिलीजन को हटाया नहीं जा सकता है, वो एक इंटीग्रल इंटीग्रल पार्ट ही रहेगा, ठीक है। Secularism भी, Secularism भी यही मानता है कि रिलीजन से क्या हो जाता है, रिलीजन एक तरह का रिस्पॉन्स है, जितने भी ह्यूमन प्रॉब्लम्स हैं और ह्यूमन प्रॉब्लम्स थी उसी को प्रॉपरली रिस्पॉन्ड करने के लिए रिलीजन बनाया गया था, ठीक है। तो Secularism रिलीजन को खत्म करने की बात नहीं करता है, therefore it is not anti religious, ठीक है। लेकिन यह बात भी एक्सेप्ट करता है Secularism का प्रिंसिपल क्या, कि इंटर रिलीजियस डोमिनेशन है, इंट्रा रिलीजियस डोमिनेशन है।
बोलो यहां तक चीजें समझ में आई आपको? ठीक है, एक बार स्नैप रिकैप करते हैं। देखो मैंने आपको कुछ एग्जांपल्स बताए, कुछ ज्यूज के बताए, ठीक है, जैसे हमारे जो आजू बाजू के पड़ोसी देश हैं उनके एग्जांपल बताए कि रिलीजन एज एन इशू क्या होता है, बहुत सेंसिटिव इशू होता है और उस पर कंफ्लिक्ट होते ही होते हैं। मेजोरिटी हमेशा माइनॉरिटीज को डराने धमकाने की कोशिश करती है। अब इस स्टेट में क्या होता है, इस स्टेट में अगर गवर्नमेंट से सपोर्ट मिल जाता है मेजोरिटी को तो खतरा और बढ़ जाता है माइनॉरिटीज के लिए, ठीक है। तो अब ये जो पूरी समस्या है कि लोग बिना किसी डर के, ठीक है, people should live without any fear, ये सिचुएशन आपको डेवलप करना है तो उसके लिए आपको रिलीजन को आ, मतलब कहीं ना कहीं कह सकते हैं रिलीजन के जो नेगेटिव साइड्स हैं, ठीक है, जो आपकी फ्रीडम इक्वालिटी को हैम्पर कर रहे हैं, जो आपके अंदर डर पैदा कर रहे हैं, उन्हें एक पिंजरे में बंद करना होगा। वो पिंजरा कहां मिलेगा, किस दुकान पे? वो Secularism के नाम से मिलेगा, ठीक है, डेमोक्रेसी की दुकान पे। आया ना समझ में? तो Secularism बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है यहां पे। आ गया समझ में? तो फाइनली what is secularism. अब आपने इतनी जो डिबेट पढ़ी पूरी, हो सकता है कि आपको मैं एक डेफिनेशन देता, दो मिनट में वीडियो लेक्चर कंप्लीट हो सकता था, हम आगे बढ़ सकते थे, लेकिन नहीं, ठीक है, सर अपनी आदतों से मजबूर है। क्या कि हम एक बार जरा कंसेप्ट तो समझें। अब ये डेफिनेशन पढ़ोगे ना तो आपको ऐसा फील होगा कि डेफिनेशन मेरे अंदर से निकल रही है, आपके अंदर से निकल रही है, ठीक है। देखो क्या है, तो Secularism is an ideology, ISM जहां लग गया मतलब आइडियोलॉजी है, एग्जाम में ये लिख के आना है, ठीक है, मेरा नाम लिख के। तो अब क्या है कि Secularism, Secularism में आईएसएम लगाया तो is an ideology opposed to all form of institutionalized religious domination. Institutionalized religious domination मतलब क्या होता है, जैसे आप देखोगे कि अब इजराइल में क्या हो रहा है कि पूरा का पूरा इंस्टीट्यूशन जो है, पूरी की पूरी गवर्नमेंट मशीनरी जो है, तो वो ज्यूज को फेवर करती है, दूसरी जो अरब माइनॉरिटीज है उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन करती है, ठीक है। तो सेकुलर अगर प्रिंसिपल होगा तो सेकुलर प्रिंसिपल में ये जो इंस्टीट्यूशनलाइज्ड रिलीजियस डोमिनेशन है ना, वो नहीं चलेगा। जिस कंट्री ने अपने आप को सेकुलर बोला है तो वहां की गवर्नमेंट अपने काम में, अपनी पॉलिसीज में सेकुलर अप्रोच को फॉलो करेगी, ठीक है। तो Secularism क्या है, एक आइडियोलॉजी है विच अपोज, ठीक है, oppose to all form of institutionalized religious domination. It is a normative doctrine, ठीक है। नॉर्मेटिव डॉक्ट्रिन मतलब क्या है कि एक ऐसा डॉक्ट्रिन जिसे आप अप्लाई कर सकते हो, एक ऐसा प्रिंसिपल जो आप सिचुएशन के हिसाब से अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। Normative doctrine which seeks to realise a secular society, secular society बनाने की कोशिश करता है Secularism, ठीक है, जहां पे क्या होगा, मतलब no one is devoid of either inter religious और इंट्रा रिलीजियस डोमिनेशन, ठीक है। तो किसी के भी ऊपर आप जैसे देखोगे तो इंटर या फिर इंट्रा रिलीजियस डोमिनेशन आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। पॉजिटिवली अब ये तो आपने क्या देख लिया कि एक तरह से ये सारे चीजों को रोकता है Secularism, और पॉजिटिवली अब जब इन सारी चीजों को रोका जाता है उसका पॉजिटिव इंपैक्ट क्या होता है, positively it promotes freedom within religions and equality between as well as within religions. आगे ना समझ में? तो फ्रीडम, इसका पॉजिटिव एस्पेक्ट जो होता है कि जब आप इस तरह के सारे डोमिनेशन को रोक देते हो, इंट्रा इंटर डोमिनेशंस को, तो उससे क्या होता है कि सारे रिलीजन के बीच में इक्वालिटी, सारे रिलीजन के बीच में जैसे आपको फ्रीडम, ये सारी चीजें देखने को मिल जाएगी। कैसी लगी डेफिनेशन कमेंट सेक्शन में मुझे बताना। I hope you enjoyed it, ठीक है, सारी चीजें आपको समझ में आई है। अब सवाल एक ये आता है कि वही वाली बात है, Secularism तो एक आइडियोलॉजी है, उसके पैर थोड़ी निकलेंगे, उसे अप्लाई कैसे किया जाएगा, ठीक है। मतलब वो Secularism को आखिर अडॉप्ट तो एक कंट्री की गवर्नमेंट ही करेगी ना, एक स्टेट ही करेगा। तो what kind of state is necessary to realise this goal, ठीक है, गवर्नमेंट कैसे इस गोल को, इस आइडिया को, इस आइडियोलॉजी को अडॉप्ट कर सकती है, तो सेक्युलर स्टेट क्या होता है, वो सारी चीजें हम नेक्स्ट वीडियो में जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। आशा करता हूं यहां तक चीजें आपको समझ में आई है, क्लियर हो गई है, ठीक। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक था, आपने Secularism को तह में जाना, ठीक है, मतलब एक तरह से उसकी रूट्स को समझा, कुछ एग्जांपल्स के थ्रू समझा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम सेक्युलर स्टेट के बारे में पढ़ेंगे। Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं, ठीक है। सोशल साइंस मैंने नहीं पढ़ाया है, और तो आप सोशल साइंस पूरा पढ़ सकते हो, उसी के साथ साथ आप दूसरे भी सब्जेक्ट्स पढ़ सकते हो, अपना सिलेबस आराम से घर बैठे कंप्लीट कर सकते हो। आपको क्या करना है, आपको YouTube पर और वेबसाइट पर ये सारे वीडियोस को सर्च करना है, पढ़ना है, सिलेबस कंप्लीट करना है। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.